om shanti. यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 25 feburary 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, समय और वायुमंडल को परख कर स्वयं को परिवर्तन करने वाले सर्व के स्नेही भव। आज स्नेह का सागर पिता परमात्मा निराकार, हम निराकार आत्माओं को सर्व के स्नेही भाव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, समय और वायुमंडल को परख कर स्वयं को परिवर्तन करने वाले सर्व के स्नेही भाव। डिटेल में बाबा बोले, जिसमें परिवर्तन शक्ति है वो सबका प्यारा बनता है, वह विचारों में भी सहज होता है, उसमें मोल्ड होने की शक्ति होती है। वह कभी ऐसे नहीं कहेगा कि मेरा विचार, मेरा प्लेन, मेरी सेवा इतनी अच्छी होते हुए भी मेरा क्यों नहीं माना गया। अर्थात बाबा सर्व का स्नेही बनने की हम बच्चों को युक्ति बता रहे हैं कि जिसमें परिवर्तन शक्ति होगी, जो सबका प्यारा होगा, जिसके विचार सहज होंगे और जिसमें मोल्ड होने की शक्ति होगी, जो गुणग्राहा होगा, निर्माणचित होगा, जो सदा स्वयं को निर्माण भाव में रखता है, अंतर्मुखी होकर रख रहता है, कम बोलना, मीठा बोलना, अच्छा बोलना, सर्व को सुख देने के लिए बोलना। तो ऐसी जो आत्माएं होती हैं वे आत्माएं सर्व की स्नेही बनती हैं, क्योंकि कोई कैसी भी परिस्थिति हो, कोई कैसे भी व्यवहार वाला व्यक्ति हो, वह सभी को समा कर अपने अनुसार उसे बनाने का प्रयत्न करता है। जिस प्रकार हमारे पिता की सागर की महिमा की जाती है, सागर में कितना भी किचड़ा गंदा पानी सब जाकर अंदर तले में समा जाता है, पर ऊपर से उस पर कोई प्रभाव नहीं होता। ऐसे ही बाबा कहते, जो बच्चे मैं और मेरा से अर्थात मेरा विचार, मेरा प्लेन, मेरी सेवा, मेरा ये, मेरा वो के अहंकार से मुक्त होता है। वह कभी भी ऐसा नहीं कहेगा कि मैं ऐसा, मैंने ये किया, मैं वो कर रहा हूं। वह सदा एक ही स्मृति रखेगा कि मेरा तो एक बाबा, दूसरा ना कोई। सदा यही स्मृति रहेगी कि करावनहार करा रहा है, मैं निमित्त बनकर कर रही हूं। तो ऐसी आत्माएं जो मोल्ड होने की शक्ति रखती हैं, जो निर्मांचित होती हैं, जो गुणग्राहा होती हैं, जो सभी में विशेषताएं देखती हैं, वे परिवर्तन शक्ति द्वारा सबका प्रिय बनती जाती हैं। आगे बाबा बोले, वह मेरापन आया माना अलाय मिक्स हुआ, इसलिए समय और वायुमंडल को परख कर स्वयं को परिवर्तन कर लो तो सर्व के स्नेही नंबर वन बन जाएंगे। कभी भी बाबा कहते मेरापन आया तो समझ लो अलाय मिक्स हुआ, क्योंकि बाबा आया है हम बच्चों को रियल गोल्ड बनाने। तो रियल गोल्ड वे ही बच्चे होते हैं जो मोल्ड होते हैं, जो कैसी भी परिस्थिति में स्वयं को मोल्ड करने की शक्ति रखते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं कि समय और वायुमंडल को परखो और उस अनुसार स्वयं को परिवर्तन कर लो, तो सर्व के स्नेही और नंबर वन सहज बन जाएंगे। कोई भी हम बड़े बड़े महान आत्माएं देखते हैं, साधु सन्यासियों को देखते हैं जो महान बने, वे कभी भी अहंकार में नहीं होते थे, वे सदैव झुके हुए होते थे। जिस प्रकार कोई झाड़ होता है उसमें जितने फल होते हैं वह उतना ही झुका हुआ होता है। जिसमें जितने ज़्यादा पत्तियां डाल टाल टालियां होती हैं वह औरों को छांव देता है। हम फल वाले वृक्ष में पत्थर मारते हैं फिर भी वह हमें फल देता है। तो ऐसे ही हमें, हम आधारमूर्त आत्माएं हैं, इस सृष्टि के परिवर्तन के निमित्त हैं। तो सर्वप्रथम हम बच्चों को परिवर्तन शक्ति द्वारा स्वयं को मोल्ड बनाना है, नरम दिल होकर रहना है, रहम दिल होकर रहना है। कोई कैसी भी आत्मा का हमारे साथ व्यवहार हो, हम पर उसका प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए, हमारा प्रभाव उस आत्मा पर पड़ना चाहिए। तो बाबा कहते वायुमंडल और समय को परखो और स्वयं को परिवर्तन कर लो और स्वयं के परिवर्तन द्वारा सर्व का परिवर्तन करो, सर्व के स्नेही बनो। जिस प्रकार हमने देखा ब्रह्मा बाप को, ब्रह्मा बाप सदा भाई बहनों को अपने आगे रखते थे, सभी को रिगार्ड देते थे। तो ऐसे ही हम बच्चों को सर्व के स्नेही बनना है। तो हम जब सर्व के स्नेही बनेंगे तो उसके रिटर्न में सभी का हमें सहयोग प्राप्त होगा, दुआएं प्राप्त होंगी और वे भी स्नेही बन जाएंगे। तो हम सर्व के स्नेही बनकर नंबर वन विजयी बन जाएंगे। स्लोगन में बाबा बोले, समस्याओं को मिटाने वाले बनो, समस्या स्वरूप नहीं। समस्याओं को मिटाने वाले बनो, समस्या स्वरूप नहीं। बाबा अक्सर हमें श्रीमत देते हैं, समाधान स्वरूप बनो। और जो परिस्थिति ऐसी आए कि आपको अड़ंगा डाल रही है तो उसे फुल स्टॉप लगाकर आगे बढ़ जाओ, क्योंकि हम आत्माएं अपने लक्ष्य को सदा स्मृति में रख हर समस्या को पार करने वाली विजयी रत्न आत्माएं हैं। हम सदा यह स्मृति रखें कि हमारे साथ सर्वशक्तिमान पिता परमात्मा है और ड्रामा में जो भी होता है कल्याणकारी होता है। तो हम समस्या में उलझने के बजाय, अपना समय और शक्ति नष्ट करने के बजाय समाधान स्वरूप बनकर उसे फुल स्टॉप लगाकर आगे बढ़ जाएं तो समस्या स्वरूप नहीं, समस्याओं को मिटाने वाले सहज बनते जाएंगे। आज बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो मुख्य सार सुनाया उसका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, कदम कदम पर बाप की श्रीमत पर चलना, बाप की शिक्षाओं को धारण करना, यही अपने ऊपर कृपा करना है। मीठे बच्चे, कदम कदम पर बाप की श्रीमत पर चलना, बाप की शिक्षाओं को धारण करना, यही अपने ऊपर कृपा करना है। प्रश्न किया बाबा ने, बच्चू बादशाह और पीरू वजीर दोनों इस समय हरेक के अंग संग हैं कैसे? बच्चू बादशाह और पीरू वजीर दोनों इस समय हरेक के अंग संग हैं कैसे? उत्तर में बाबा बोले, बच्चू बादशाह है काम विकार और पीरू वजीर है क्रोध। दोनों का आपस में बहुत गहरा संबंध है। सभी मनुष्य इस समय इन दोनों के वशीभूत हैं। अगर कोई बाप का बच्चा कहलाकर फिर काम या क्रोध के वशीभूत होता है तो बाप का निंदक बन जाता है।
निंदक बच्चे अपनी तकदीर को लकीर लगाते हैं। बाबा कहते, मीठे बच्चे, इन दुश्मनों को जीतो। क्रोध के लिए तो कहा जाता है, जहां क्रोध है वहां पानी के मटके भी सूख जाते हैं। बाबा ने आज गीत सुनाया, बचपन के दिन भुलाना देना। धारणा में बाबा ने मुख्य पॉइंट दिए। पहला पॉइंट है, दिल से साहेब पर पूरा पूरा बलिहार जाना, पूरा ट्रस्टी बन कदम कदम श्रीमत पर चलना, देह सहित सब कुछ भूल अकेला बन जाना। दिल से साहेब पर पूरा पूरा बलिहार जाना, पूरा ट्रस्टी बन कदम कदम श्रीमत पर चलना, देह सहित सब कुछ भूल अकेला बन जाना। दूसरा पॉइंट बाबा बोले, बच्चा बनने के बाद बाप के कार्य में विघ्न नहीं डालना, कोई भी बदनामी का कार्य नहीं करना, आज्ञाकारी वफादार बनना। बच्चा बनने के बाद बाप के कार्य में विघ्न नहीं डालना, कोई भी बदनामी का कार्य नहीं करना, आज्ञाकारी वफादार बनना। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, om shanti.
om shanti. यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.